देश की राजधानी दिल्ली इस वक्त गंभीर पानी के संकट से जूज रही है समस्या से निजात पानी के लिए जल मंत्री आतीशी ने रईवार को पुलिस कमिशनर संजे अरोडा को पत्र लिखा उन्होंने अगले 15 दिनों के लिए प्रमुक पाइपलाइन वाले इलाकों में गश्ट और सुरक्षा कर्मियों की तैनाती का अनुरोद किया है पत्र में आतीशी ने कहा कि दिली भीचन गर्मी और पानी की किलत से जूज रही है हमारी दिली जलबोर्ड की टीम्स पेट्रोल करती है हमारी वाटर पाइपलाइन को कल यह जो साउथ दिली की में पाइपलाइन है जहां से सोनिया विहार से पानी आता है इसमें बहुत बड़ा लीकेज मिला जब हमारी टीम्स ने रिपेर टीम्स वहाँ पे गई तो ये देखा कि बहुत बड़े बड़े बोल्ट काट के पाइपलाइन से निकाले गए थे That means ये कोई शडियंत्र था जिसके तहत इस पाइपलाइन को काटा गया था इस पाइपलाइन को तोड़ा गया था तो ऐसा लगता है कि कुछ लोग शडियंत्र कर रहे हैं दिल्ली वालों को परिशान करने का शडियंत्र कर रहे हैं नई दिल्ली से बीजेपे सांसद पांसूरी स्वराज ने रहिवार को पानी के संकट को लेकर केजरिवाल सरकार के खिलाफ प्रदर शंकिया उन्होंने एपी सरकार पर ब्रिष्टाचार और टेंकर माफिया को बढ़ावा देने का आरूप लगाया और कहा कि इस भीशन गर्मी में दिल्ली वासियों को पानी नहीं मिल रहा है ये एक प्राकरतिक संकट नहीं है ये आम आदमी पार्टी की सरकार के द्वारा बनाया हुआ एक संकट है जिसके तहट वो भरष्टाचार करते हैं और टैंकर माफिया को प्रोथसाहित करते हैं ये बात तो सुप्रीम कोर्ट में भी इनी की याचिका में इनसे पूछी कि आप वाटर वे स्टेज के लिए कुछ नहीं कर रहे कि आप दिल्ली में टैंकर माफिया को रोखने के लिए कुछ नहीं कर रहे लेकिन आतिशी जी को अगर प्रेसवारता करने से फुर्सत हो तो वो ग्राउंड पर आकर मानने मंतरी काम करें ना इसी बीच छतरपुर इलाकी में दिल्ली जलबोट के कार्याले में कथे तोर पर कुछ नाराज लोगों ने बीजे पिनेता और पूर्व सांसत रमेश बिधूडी की मौजूदगी में तोड़ फोड़ की बीजे पिनेता ने कहा कि केजरिवाल सरकार ने पहले से गर्मियों में पानी की बढ़ी हुई मांग को लेकर कोई इंतजाम नहीं किया आपने इससे पहले क्या कोई रोड में बनाया आपने दो महीने बाद गर्मी आने वाली है गर्मी में पानी की डिमांड उसके लिए को त्यारिया की आपने कोई बैठक की आपने किसी हर्याना के हिमाचल के मुख्यमंत्री से कोई बात की पंजाब के मुख्यमंत्री से बात की कोई नी की, क्योंकि आप अपने घोटाले करने में, पैसे खाने में, बरदावस्ता की पैंसन रुकी हुई है, उनकी पैंसन नी दी जाती है, इसी लिए ये नाकाम जो सरकार है, इस सरकार का खामियाजा दिल्ली के धाई करोड लोगों को भुगतना पड़ रहे हैं। राजनेतिक आरोप प्रतियरोप की बीच दिल्ली के लोगों की हालत जसकी तस बनी हुई है, वे पानी की भारी कमी का सामना कर रहे हैं। दक्षिन दिल्ली के गोविंदपुरी में महिलाओं ने विरोत की तौर पर रहिवार को खाली बाल्टियां बजा कर प्रदेशन किया। सब्सक्राइब के लिए पानी के लिए पानी के लाते हैं इतनी लोगे पानी लाना पर खरीद के खाना वी उसी में बनाओ और तूबल के पानी आता ही है, सब बरतन भी खाली रहती है, तंकर नहीं आती है। थोड़ा पानी आता है, थोड़ा बहुत आता है, तो उसमें कप्रे लते, कभी दूलते हैं, कभी नहीं दूलते हैं, ना भी नहीं पाते हैं बच्चे, बहुत परेशन हैं पानी से तो हम, और सप्लाई वाला तो बिल्कुल भी नहीं आता, सप्लाई वाला तो नाम के लिए इससे पहले दिन में आम आदमी पाटी के विधायकों ने रविवार को पानी के संकट से ने पटने के लिए केंदरी जलचक्ती मंत्री सियार पाटेल से मुलाकात की